आदि मसले अभी भी खड़े हैं। जो बात इम्तियाज भाई ने कही उस पर मुझे एक बात समझ आती है। जनोन्मुख शासन, जनता की समस्याओं का निराकरण, जनता के सुख शांति के लिए प्रयास सरकार के, इस सब वो होना ही चाहिए। इसी के लिए सरकार होती है, इसी के लिए जनादेश मिलता है। लेकिन इन सबको करने में और अपने राज्य में धीरेन्द्र शास्त्री को एक गेंदे की माला पहना देने से क्या नौकरी देने की प्रक्रिया में बाधा पड़ती? नहीं ना। आखिर हम रोजा इफ्तार में जाते हैं ना, तब जनोन्मुख शासन में बाधा तो नहीं पड़ती। ठीक है, गए, आधा घंटा बैठे, सिवई खाई चले आए, फोटो खिंच गई, उससे नौकरी देने में तो बाधा नहीं आ रही। जो कहा जा रहा है कि नहीं शासन का मतलब तो ये है, इसमें शास्त्री कहां से आ गए? यही दोहरापन है, यही दोहरापन है, ये ठीक नहीं है। क्या? और ठीक बात है, जो लोग ये कह रहे हैं धीरेन्द्र शास्त्री बागेश्वर बाबा तोड़ने की बात कह रहे हैं, बड़े लोग कह रहे हैं, छोटे लोग नहीं कह रहे, उनको बताना चाहिए कि चंगाई सभा में जोड़ने की बात होती है, वहां वैज्ञानिक आधार पर काम हो रहा है, आइंस्टीन के फॉर्मूले पर काम हो रहा है, न्यूटन के फॉर्मूले पर काम हो रहा है चंगाई सभा में। बाबा तो नौटंकी, किसी ने कहा बाबा नौटंकी बाज है। अच्छा, चंगाई सभा में जो हो रहा है वो क्या है? धीर गंभीर काम हो रहा है। ये मजलिस लगती है, ये क्या है? ये दोहरा मापदंड नहीं चलेगा और सबको ध्यान रखना चाहिए। जाति धर्म छोड़ छोड़ के अगर संख्या ही देख ले, क्या पटना की आंखों ने नीतीश जी लालू जी से शुरू करिए और सुशील मोदी तक आ जाइए, पटना की आंखों ने कभी इतनी भीड़ नहीं देखी। क्यों आ रही है? आपके लिए क्यों नहीं आ रही? ये तो सोचिए। क्या नीतीश के लिए आ सकती है? नहीं। लालू जी के लिए आ सकती है? नहीं। रविशंकर बाबू के लिए आ सकती है? नहीं। शिवानंद तिवारी के लिए आ सकती है? नहीं। फिर निरहुआ के लिए आ सकती है, मनोज तिवारी के लिए आ सकती है, खेसारी के लिए आ सकती है? नहीं, जो आपके यहां एक्टर हैं। फिर कुछ तो सोचिए। लोकतंत्र तो जनमत का सम्मान है। और क्या है लोकतंत्र? लोकतंत्र का प्राण तत्व है जनमत। आप उनको देशद्रोही बताई दे रहे हैं। अरे ये तो समझिए देश है क्या?
अब भाई फिर अगर कोई यतिमा जैसा व्यक्ति ये कह देगा कि जिन्होंने कहा कि पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटा दो, आर्मी हटा दो, तो हम दिस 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 कर देंगे, तो उन, उनको फिर पूछेंगे उनको देशद्रोही बताओ, तो बोले नहीं छोड़ो यार, जाने दो, लड़ाई मत लगाओ। जब आप ये कहते हो कि ये आ, बाबा बवाली है, तो आपको ये नहीं लगता कि आप इस देश की बृहत्तर चेतना को लांछित कर रहे हैं, इस देश की सांस्कृतिक चेतना को लांछित कर रहे हैं, और फिर आप इसी देश में राजनीति भी करना चाहते हैं। और ऐसा भ्रम किसी को नहीं रहना चाहिए। बड़े बड़े राजा इस देश ने रंक कर दिए, और क्या मेरी बात सच नहीं है? नीतीश जी बड़े नेता हैं, इसमें कोई शक नहीं, बहुत लंबा राजयोग उनके भाग्य में है रहा, लेकिन यह भी उतना ही बड़ा सच है, पूरे अदब के साथ कहता हूं, नीतीश जी से मेरा परिचय है, फिर भी एक बहुत अदब के साथ एक बात कहता हूं, ऐसा कभी नहीं हुआ कि नीतीश जी के फोटो पर बिहार ने पूर्ण बहुमत की सरकार बनवा दी हो। नेवर। बता दीजिए कब बनवा दी? कब ऐसा हुआ कि नीतीश बाबू के लिए बिहार ने वोट कर दिया, बोला ना जाओ। नीतीश कुमार की राजनीतिक क्षमता से ज्यादा सीटें तो हमेशा लालू प्रसाद यादव के पास आई, तो उस नाते तो लालू यादव बड़े नेता है। लेकिन मैं तराजू लेके नहीं बैठता इस चक्कर में। मैं हर उस चीज के विरुद्ध हूं जो भारत की लोक चेतना के विरुद्ध बात करे, जो भारत की सामूहिक चेतना के विरुद्ध बात करे, जो भारत की सांस्कृतिक चेतना को लांछित करे, जो भारत की धार्मिक चेतना को लांछित करे। मैंने उदाहरण दिया ब्रिटेन का, अमेरिका का, भारत भी वैसा ही चलेगा। भारत का स्व वही है, भारत का आत्मतत्व वही है। अब वो कह रहे हैं, ए, कुछ लोगों ने कहा कि वैज्ञानिक युग में ऐसी बात हो रही है। अच्छा जी, ऐसे ऐसे ढपोर संखी कार्यक्रम इस देश के गांव-गांव में हो रहे, क्या जिनके वीडियो आते हैं उन पर नहीं बोलते। क्यों? क्योंकि वहां दूसरे मजहब का मामला है। तब यह बात कैसे स्वीकार्य हो जाए कि जो देश का बहुसंख्यक मन है उसके लिए कुछ बोला जा सकता है, उसकी छूट है, बाकी के लिए नहीं। ये तो भेदभाव है, ये नहीं चलेगा। सबका सम्मान करिए, इफ्तार मनाइए तो नवदुर्गा भी मनाइए, क्या दिक्कत है? कन्या पूजन भी करिए, कोई समस्या है क्या? नहीं होनी चाहिए समस्या। फिर एक बात कही जाती है कि बीजेपी, क्या राजनीतिक दलों को जो बीजेपी के विरुद्ध चुनाव लड़ते हैं, क्या उनको इस बात पर चिंतन नहीं करना चाहिए कि आपने ये 12-15 लाख लोग जो उमड़े बाबा की झलक पाने के लिए, ये पूरा की पूरा जो है ये और इनके परिवारों के दिमाग में आपने एक तस्वीर चस्पा होने दी, अपने को दूर रखकर, अलग रखकर और रादर उल्टे सीधे टिप्पणियां करके कि लोग कहें कि भाई भाजपा वाले तो बाबा के भगत हैं। आप तो गए भी नहीं, फिर क्यों नहीं गए? जाना चाहिए। आपने इनके लिए मैदान क्यों छोड़ा? कल चुनाव होगा तो आप कहोगे लो ये लोग आए हैं जो वो भारत की सांस्कृतिक बुनावट के लिए के संदर्भ में आए हैं, और जो इसके साथ खड़ा दिखेगा ये उसके साथ राजनीतिक तौर पर हो जाएंगे लोग। क्या ये किसी एक जात के लोग हैं? नहीं। क्या ये वही लोग हैं जो सुशील मोदी की जात के लोग हैं? नहीं। क्या ये रविशंकर प्रसाद की जात के लोग हैं? नहीं। क्या केवल गिरिराज जी की जात के लोग इतने थे? नहीं। ये सर्व समाज था। अगर 500 जातियां हैं तो 500 जातियां पटना में आई हैं इतनी भीड़ में। तब क्या करिएगा? अगला भी है, पिछड़ा भी है, अति पिछड़ा भी है, तब ये देश कश्मीर से कन्याकुमारी, अटक से कटक तक अगर एक है तो उसमें एक बड़ा कारण है इस देश की सांस्कृतिक धार्मिक पहचान। ये ध्यान रखिए, और हर देश की होती है, इसमें कौन सी कोई नई बात नहीं बता रहा। इसलिए एकता का सूत्र है। जो काम लालू जी नहीं कर पाए, नीतीश जी नहीं कर पाए, बीजेपी के लोग नहीं कर पाए, कांग्रेसी नहीं कर पाए, पप्पू यादव, आनंद मोहन नहीं कर पाए कि सब समाज की इतनी बड़ी भीड़ जुटा दें पटना में, वो काम बाबा ने कर दिया ना। इसका अर्थ ये नहीं है क्या कि धर्म ही है जो जोड़ता है, सांस्कृतिक एकता ही सबसे बड़ी एकता है। तो इसमें टकराव कहां था? मुझे लगता है राजनीतिक दलों को अपनी दृष्टि में परिवर्तन करना होगा। ये पक्षपात वाली दृष्टि अब नहीं चलेगी। भारत की सरकार, सत्ता, राजनीति पंथ निरपेक्ष होना चाहिए, पंथ विरोधी नहीं, धर्म विरोधी नहीं।
कोई बड़ा इमाम आए बाहर से उस, उस आपके राज्य में, उनका भी इस्तकबाल करिए और धीरेन्द्र शास्त्री का भी करिए। जो भी लोग बड़ी विभूतियां हैं उनका सम्मान शासन के द्वारा क्यों नहीं होना चाहिए? अरे भाई, कैसों कैसों को माला पहना देते हो आप लोग, तो ये तो बड़े लोग, दिव्य लोग हैं जिनमें करोड़ों लोगों की आस्था है, उनको माला पहनाने में आपके हाथ क्यों कांपते हैं, क्यों संकोच होता है? ये तरीका अब शायद भारत बदल रहा है। जो यति माँ कह रही थी वो आज से 20-25 साल पहले की जो परिस्थिति थी वो परिस्थिति नहीं, भारत का मन बदला है, भारत की चेतना का स्तर थोड़ा ऊपर गया है। इसलिए अब ये सब चीजें नुकसान देंगी। सावधानी हटी, दुर्घटना घटी। कर्नाटक से बहुत ज्यादा प्रेरित मत हो। कर्नाटक की स्थिति परिस्थिति दूसरी थी, बिहार की दूसरी है, ये जरूर ध्यान रखिएगा।